दुनिया के सबसे असामाने लोग दोस्तों, हमारे सौर मंडल में प्रिथवी ही एक मात्र ऐसक ग्रह है जहां जीवन अपने true form में exist करता है और हम इंसान भी यहां अपना जीवन बड़े ही आसानी के साथ जीते हैं लेकिन हर इंसान का जीवन एक जैसा नहीं होता और हम इसे ज्यातातर लोगों का जीवन बहुती कठिनाईयों से भरा हुआ होता है वेल यह कठिनाईया हमारे जीवन का एक पार्ट होती है पर इस दुनिया में ऐसे बहुत से लोग मौजूद हैं जिनका जीवन हम से इतना ज्यादा कठिन है कि आप उसकी कलपना भी नहीं कर सकते तो चलिए क्योंकि हम आपको बताने वाले हैं कुछ ऐसे ही लोगों के बारे में बारा विमन लिवज इन वाटर फॉर ट्वेंटी यर्स दोसो इमेजिन कीचिए अगर आपको कोई ऐसी बीमारी हो जाए जिससे आपका पूरा शरीर सूज जाए और उसमें बहुत सारा दर्द भी हो तो आप क्या करेंगे वल इस बारे में सोचकर ही आपको डर लग रहा होगा लेकिन भारत के पश्चिम बंगाल में रहने वाली पदमनी घोश को 1998 में एक ऐसी अजीब बीमारी हुई जिससे उनका शरीर बहुत सरे दर्द के साथ सूच गया और आपको चानकर हैरानी होगी कि ये दर्द कम करने के लिए वो पशले 20 सालों से अपने दिन के 14 घंटे एक तालाब के अंदर बिताती है 11. Man living in a sewer for 20 years दोस्तो इस दुनिया में ऐसे बहुत से लोग रहते हैं जो कि अपना जीवन बहुत ही अजीब तरीके से जीते हैं इस वीडियो में देख रहे मिगेल जो कि कोलंबिया की सड़क किनारे बने एक 3 मीटर बड़े सीवर में रहते हैं जहां उनके साथ उनकी पतनी और पाल दुक उत्ता भी रहता है दोस्तो आपको जानकर हैरानी होगी कि उनके पास इस सीवर में टीवी, पंखे और ओवन जैसी सारी सुवधाएं भी हैं 10. Man who lives in a canister दोस्तो क्या आप अपना सारा जीवन किसी मेटल के बॉक्स में विदा सकते हैं वेल इस बारे में सोचकर ही आपके पसीने छूट जाएंगे लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि इस वीडियो क्लिप में देख रहे पॉल एलेक्जैंडर 72 सालों से अपना जीवन एके मिटल कैनिस्टर में विदा रहे हैं क्योंकि वो अपने बच्पन में पॉलियो नामा के एक महमारी के चपेट में आ गए थे दोस्तो इस मशीन की मदद से वो सांस लेते हैं और उनका जीवन इस मशीन पर ही टिका हुआ है 9. The world's dirtiest man और इन्होंने 1954 से पानी को हाध भी नहीं लगाया है जो चीज हमें साफ लगती है वो इनकी नेजर में गंदी होती है दोस्तो आपको चानकर हैरानी होगी कि इतना गंदा होने के बावजूद भी अमु को एक औरत की तलाश है जो उन्हें प्यार करे और उनके साथ रहे 8. A man erases his arm for 38 years दोस्तो आज के समय में लोग बहुत ही आसान जिंदगी जीना चाते हैं और कठनाईयों से दूर भागते हैं लेकिन इस दुनिया में ऐसे भी लोग हैं जो अपनी जिंदगी ईश्वर को समर्पित कर देते हैं और उनके सामने दर्द के कोई जगा नहीं होती ऐसा ही एक इनसान है भरत में रहने वाले अमर भारती जो कि एक बहुत ही पहुँचे हुए साधू है दोस्तों आपको जानकर हैरानी होगी कि इन्होंने भगवान शिफ को प्रसन्न करने के लिए अपने हाथ को और 30 सालों तक उपर उठा कर रखा जिससे उनके हाथ के नाखून भी बहुत बड़े हो गए थे साथ मैन रिफ्यूस टु कट है सेर फॉर 50 यर्स दोस्तों हम सब अपने बालों को नए नए स्टाइल में कटवाते रहते हैं जिससे कि हम अट्राक्टिव देखें पर आपको जानकर हैरानी होगी कि इस दुनिया में एक इन्सान ऐसे भी है जिसने पिछले 50 सालों से अपने बाल नहीं कटवाई जी हाँ दोस्तों वियत नाम के तैन वैन हे एक ऐसे आदमी है जिन्होंने 50 सालों तक अपने बालों को नहीं कटवाया था जिसन के बालों का वजन लगभग 10 किलोग्राम का हो गया था दोस्तों तैन वैन हे का नाम Guinness Book of World Records में भी दर्ज है दोस्तों आप सभी ने हमारी इस वीडियो में बहुत से असा मानने विक्तियों के बारे में जाना होगा लेकिन अब मैं आपको एक ऐसे व्यक्ति के बारे में बताने जा रहा हूँ जिसने अपने जीवन में पिछले 20 सालों से पैसों को हाथ तक नहीं लगाया है जी हाँ दोस्तों डैनियल स्वेलो एक ऐसे व्यक्ति हैं जिन्होंने हमेशा के लिए पैसों को त्याक कर दिया है और वो आम लोगों से अलग बहुती साधरान से जिन्दगी जीते हैं और वह कहते हैं कि उन्होंने इस तरह की आजादी का नुभव पहले कभी नहीं किया इसके साथ ही वो अपना जीवन किसी घर में नहीं बलकि एक बीःड में अकेले बिताते हैं क्योंकि उन्हें बिना पैसों और साधनों के अपना जीवन बहुती ज्यादा आध्यात्मिक लगता है दुनिया में अकसर बहुत से जुड़वा बच्चों का जन्म होता है लेकिन इन जुड़वा बच्चों में से कुछ बच्चे सर्फ शकल और आदतों से ही नहीं बलकि शरीर से भी एक दूसरे से जुड़ए होते हैं शरीर से जुड़ए होए ज़्यादातर लोग ज्यादा समय तक जिन्दा नहीं रह पाते और तब तो बिल्कुल भी नहीं जब वो दोनों पुरुश हों लेकिन रॉनी और डॉनी ग्यालियन दुनिया के सबसे ज़्यादा उमर के कौन जॉइन ट्विन्स हैं जिनकी उमर छियासट वर्ष है हमजवी को अपना जीवन अपने परिवार और दोस्तों के साथ बिताना बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है लेकिन इस दुनिया में अक्सर ऐसे लोग मिल जाते हैं जोने अपना जीवन अकेले ही जीना पसंद होता है ऐसे एक विक्ति हैं मौरो मौरांटी जो कि पिछले 31 वर्षो से अकेले ही अपना जीवन इटली के वियोटली आइलेंड पर व्यतीत कर रहे हैं दोस्तों किस तरीके से अकेले रहने का करण है नेचर के लिए उनका प्यार दोस्तों आज उन्हें आइलेंड के केर्टेकर की जोब भी मिल चुकी है और वो इसे बखो भी पूरा करते हैं दोस्तों अपने परिवार और दोस्तों को छोड़कर अकेले रहना बहुत ही कठन काम है और तब तो ये और भी ज़्यादा कठन हो जाता है जब आपको एक ऐसी जगह रहना हूँ जहां जीवन जीना बहुत ही कठन है स्लावा करोत के एक ऐसे व्यक्ति हैं क्योंकि अपना जीवन आक्टिक में ही व्यतीत करते हैं और वो भी अकेले यहांने नेचर के नाम पर सरफ ठंड और सफेद बरफ ही देखने को मिलती है पर वो फिर भी यहां रहते हैं क्योंकि उनका कोई परिवार नहीं है दोसो स्लावा के ओपर बहुत सी डोक्यूमेंटरीज भी बनती रहती हैं और वे बहुत से शोज में भी आ चुके हैं दोसो हम मेंसे बहुत से लोगों के जीवन में थोड़ी सी भी दिक्कत आती है तो हम उसका रोना कई दिनों तक रोते हैं लेकिन इस दुनिया में ऐसे बहुत से लोग हैं जिनकी दिक्कत और परिशानी देखकर आपको खुद की परिशानी बहुती छोटी महसूस होगी नाइजीरे में रहने वाली रहमा हरुना एक ऐसी लड़की है जिन्होंने अपना सारा जीवन एक छोटे से बोल में बिताया है क्योंकि उन्हें बच्पन में एक रहसमी बिमारी हो गई थी जिससे छे महीने की होने के बाद उनके शरीर ने बढ़ना बंद कर दिया था दोस्तों रहमा ने अपनी उन्नीस वर्ष की आयो इसी बोल में बिताई थी एक दा इंडियन मिस्टिक फू हाजन्ट इटन फॉर सेविन्टी यर्स दोस्तों कि आप सभी एक महीने तक कुछ खाय पिये बिना जिन्दर रह सकते हैं वेल ऐसा कैसे पॉसिफल है यार लेकिन भारत में प्रहलाद जानी नाम एक ऐसे योगी हैं जिन्होंने 70 सालों से कुछ खाया पिया नहीं है भारत समेट दुनिया के बहुत से डॉक्टर्स उनके इस कारनामे पर सर्च कर रहे हैं और पता लगाने की कोशिश कर रहे हैं कि वो ऐसा कैसा संभव कर पा रहे हैं दोस्तों नहीं फिलाल गुजरात के एक अस्पताल में आप्जर्वेशन में रखा गया है तो दोस्तों ये थे दुनिया के सबसे असा मानने लोग आपको इन में से कौन से वेक्तिक अचीवन सबसे असा मानने लगा हमें कमेंट करके जरूर बताइए और हम वीडियो को लाइक और चानल को सबस्क्राइब करना बिल्कुल मत भूलिये का धन्यवाद